Good morning class. Today we'll start the new chapter, chapter 6, soil. So before we start the chapter, we see the introduction of the chapter that what is soil. सबसे पहले हम देखेंगे कि सॉइल होती क्या है। सॉइल जनरल भाषा में हम लोग मिट्टी से मतलब होता है कि सॉइल का मतलब मिट्टी, लेकिन सॉइल एक्चुअल में क्या है? So soil is the mixture of rocks. Soil is the mixture of rocks and organic material which develop on the surface of the earth. अलग अलग रॉक्स का मिक्सचर है जो कि हमारी अर्थ सरफेस पर टाइम टू टाइम डेवलप होता है। The major factor affecting the formation of soil are relief, parent material, climate, vegetation and other life form and time. तो जो मेजर फैक्टर्स हैं किसी भी सॉइल की फॉर्मेशन को जो इफ़ेक्ट करते हैं वो है हमारे रिलीफ, पेरेंट मटेरियल यानी बेसिक रॉक्स कौन-कौन से हैं जिनसे इनका फॉर्मेशन हुआ है, क्लाइमेट, किसी भी जगह की क्लाइमेट किस तरह की है, वेजिटेशन वहाँ पे किस तरह की है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, इन सारी चीज़ों को मिला के तब कहीं जाके किसी भी एक पर्टिकुलर जगह पे किसी भी फिक्स सॉइल का फॉर्मेशन होता है। Components of the soil are mineral. क्या है बेसिक कंपोनेंट्स हमारे सॉइल के? मिनरल्स हैं, ह्यूमस है और वाटर एंड एयर है। यानी हम लोग ये देखते हैं कि कौन सी सॉइल में कौन से मिनरल्स हैं, क्योंकि हर मिट्टी की अपनी एक खासियत होती है और वो खासियत इसलिए होती है क्योंकि उसमें जो मिनरल कंटेंट होता है वो उसका अपना अलग होता है। The actual amount of each of this depends upon the type of soil. जिस तरह की सॉइल है, जब हम उसको देखते हैं, उसको टेस्टिंग कराते हैं, तो हमें पता चलता है कि हर प्रकार की सॉइल में, हर प्रकार की मिट्टी में मिनरल कंटेंट कुछ अलग ही प्रकार के होते हैं, एक दूसरे से डिफर होते हैं और इसी क्वालिटी के अकॉर्डिंग हम लोग सॉइल्स का क्लासिफिकेशन भी करते हैं। In ancient time soils used to be classified into two major groups. पुराने समय में आमतौर पे दो भाषा में मिट्टी का क्लासिफिकेशन कर दिया जाता था, एक उर्वरक और एक ऊसर, which were fertile and not fertile. यानी उर्वरक ये हिंदी का वर्ड है जिससे हमें पता चलता है कि इसका मतलब है ये वो मिट्टी है जो कि उर्वरक है, जो कि फर्टाइल है। और ऊसर, ऊसर वो मिट्टी है जो कि हमारी फर्टिलिटी में उतनी उपयोगी नहीं है, उतनी फर्टाइल नहीं है। लेकिन इंडिया में on the basis of genesis, colour, composition and location, the soil of India have been classified into various type of soils like alluvial soil, black soil, red and yellow soil, laterite soil, arid soil, saline soil, peaty soil and forest soil. So हम देख सकते हैं कि almost seven to eight types of soil हैं जो कि इंडिया के अलग-अलग जगहों पे पाई जाती हैं। Alluvial soil are soil which are widespread in the north, northern plain and the river valleys. जो एल्यूवल सॉइल है वो एक ऐसी सॉइल है जो कि नॉर्दर्न प्लेन के रिवर वैली एरियाज में दूर तक फैला हुआ है। लगभग 40% of the total area is covered with this type of soil. Alluvial soil को हम लोग डिपोजिशनल सॉइल, ट्रांसपोर्टेड सॉइल भी बोलते हैं, क्योंकि ये जो सॉइल है ये रिवर द्वारा ट्रांसपोर्ट करके जो हिली एरियाज़ होते हैं और उसके बाद जब प्लेन एरियाज़ आ जाते हैं वहाँ पे डिपॉजिट करने के बाद इस तरह के प्लेन की, इस तरह के सॉइल की फॉर्मेशन होती है, तो इसको डिपोजिशनल सॉइल या ट्रांसपोर्टेड सॉइल भी बोलते हैं। दूसरा है, इसी में एल्यूवल सॉइल में हम लोग इसको दो तरह से, अ, क्लासिफाइड कर सकते हैं। आप लोगों ने एट्थ, नाइन्थ, टेंथ हर क्लास में पढ़ा होगा कि एल्यूवल सॉइल के भी दो पार्ट हैं, खादर एंड बांगर, है ना। Two types of alluvial soil is there, one is khadar and another one is bangar. So सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि what is khadar and what is bangar. So khadar is the new alluvial soil, new deposited alluvial soil by flood.
जब बाढ़ आती है तो जब बाढ़ ख़त्म हो जाती है उसके बाद जो प्लेन एरियाज़ हैं, जो मिट्टी और इस तरह की सारी चीज़ें डिपॉजिट हो जाती हैं, तो उससे हर साल एक नए प्लेन, नए मैदान का नया मैदान बनता है और इसीलिए ये सबसे ज़्यादा फर्टाइल होती हैं क्योंकि ये हर साल मिट्टी रिन्यू होती रहती है। हर साल बाढ़ आती है, नदियों द्वारा इसको रिन्यू कर दिया जाता है। So this is known as khadar. And Bangar, what is Bangar? Bangar is old alluvial deposited soil. ठीक है, ये पुरानी डिपोजिशन होता है एल्यूवल सॉइल का और ये वो सॉइल होती है जिसका हर साल रिन्यूअल नहीं होता है। Clear? Now another soil is black soil. Black soil cover most of the Deccan Plateau, which includes pa- parts of Maharashtra, Madhya Pradesh, Gujarat, Andhra Pradesh and some parts of Tamil Nadu. Black soil कहाँ कहाँ पाई जाती है हमारे इंडिया में? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, आंध्र प्रदेश और कुछ तमिलनाडु का एरिया। ये वो मिट्टी होती है जो कि कपास की खेती के लिए बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ होती है। इस मिट्टी में कपास की खेती सबसे ज़्यादा की जाती है। Now next one is red soil. Red soil develops on crystalline igneous rocks in area of low rainfall in the eastern and southern part of the Deccan Plateau along the pediment zone of the Western Ghat. Long stretch of area is occupied by red loamy soil. Now another one is laterite. Laterite has been derived from the word Latin that is later, which means brick, जिसका मतलब है लैटिन भाषा का शब्द है लेट्राइन और जिसका मतलब है brick. The laterite soil develop in area with high temperature and high rainfall. कहाँ पे होती है लेटराइट सॉइल? जिन एरियाज़ में टेम्परेचर, तापमान भी अधिक होता है और रेनफॉल भी अधिक होती है। These are the result of intense leaching due to tropical rains. With rain, lime and silica are leached away and soil rich in iron oxide. इसमें जो लेटराइट सॉइल है, इस सॉइल में आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम के कंपाउंड्स जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते हैं। Next is arid soil.
Arid soil range from red to brown in colour, लगभग हल्का लाल से भूरा ब्राउनिश सी शेड वाली ये मिट्टी होती है। They are generally sandy in structure, रेतीली होती है, एंड सलाइन इन नेचर, खारी होती है। In some areas the salt content is so high that common salt is obtained by evaporating the saline water. नमक कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है इस मिट्टी में, और क्यों होता है? Due to dry climate and high temperature. Dry climate है, हाई टेम्परेचर है, तो सैलिनिटी जो है इस सॉइल में वो बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलती है। एक और खासियत होती है इस मिट्टी की कि इस मिट्टी में मॉइस्चर और ह्यूमस, प्राकृतिक वनस्पति और नमी दोनों ही नहीं होते हैं, क्योंकि ऑलरेडी पहले बताया जा चुका है कि टेम्परेचर इतना हाई और टेम्परेचर हाई होता है और मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होता है। ड्राई एरियाज़ की ये मिट्टी है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है peaty soil. Peaty soil are found in the area of heavy rainfall and high humidity, जहाँ पे रेनफॉल भी ज़्यादा है और ह्यूमिडिटी भी, आर्द्रता भी ज़्यादा है। Where there is good growth of vegetation, ऐसी जगह पे जहाँ टेम्परेचर भी <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, जहाँ पे टेम्परेचर भी अच्छा है और रेनफॉल भी अच्छा है, तो ऐसे में जो नेचुरल वेजिटेशन है वो बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर पाती है। The large quantity of dead organic matter accumulates in their areas and this give a rich humus and organic content to the soil. Organic matter in these soil may go even up to 40 to 50%. Next आती है हमारी फॉरेस्ट सॉइल। नाम से ही पता चल रहा है forest soil. Forest soil are found in forest areas where sufficient rainfall is available. Forest areas में होती है फॉरेस्ट सॉइल, रेनफॉल सफिशिएंट होती है। The soil vary in structure and texture depending on the mountain environment where they are found. जो टेक्सचर है मिट्टी का वो इस बात पे डिपेंड करता है कि हमारे जो फॉरेस्ट हैं वो किस टाइप के हैं, माउंटेन्स के हैं, प्लेन्स के हैं। तो ऐसे एरियाज़ में पाई जाने वाली मिट्टी आपकी फॉरेस्ट सॉइल कहलाती है। तो ये हमारा जनरल क्लासिफिकेशन था इंडिया में पाए जाने वाली सॉइल्स का। Thank you so much.